ओकी क्रेडिट देख रहे हैं आप मैं हूँ आपकी साथ तमन्ना दोस्तों आंट्रपरणाइट शेप यानी की एक सही आईडिया और बिजनस स्टार्ट करने के लिए सही आइडिया या फिर एक एप्रोप्रियेट आइडिया आपकी बिजनस के लिए आपको कहीं भी मिल जाएगा कहीं किताबों में बिजनस के किताबों में मिल जाएगा कंछ्वर्ट से आप राय लेंगे अफ्राय तो लेंगी लेकिन उस बिजनस को उस आईडिया को तरह से एक्जिक्यूट करना है किस तरह से इंप्लिमेंट करना है यह सबसे बड़ी चुनौती है यह चुनौती इतनी घतनात होती है कि सी प्रतीशर ऑंट्रपरनायर्स हार मान लेते हैं एक साल के अंदर-अंदर की भई अब बिजनस नहीं हो पाएगा आज हम इनी बिंदूओं पर करेंगे कि ऐसे कौन से आइडियाज हैं ऐसे कौन सी चीजें हैं जो हम भी अपने बिजनस में अपना सकते हैं और अपने बिजनस को एक इस्टेबलिश बिजनस की कतार में खड़ा कर सकते हैं देखेगा वीडियो एंड तक क्योंकि एंड तक देखेंगे तभी आपको समझ में आएगी कि कौन-कौन से फेक्टर्स हैं कौन-कौन से ऐसी चीजें हैं जो अब तक आपको ब्रांड मेकिंग के लिए मकसद जरूरी जब आप स्टार्टप की तयारी करें तो आपके पास खुद की तयार की हुई प्लानिंग यानि आइडिया या उद्देश यह होना शाहिए एक्सपर्ट के अनुसारे सोच के साथ जो स्टार्टप की शुरुवात नहीं करते हैं उनसे 40 फीसदी लोग फेल हो जाते हैं क्योंकि यदि आइडिया और बेशक खुद का नहीं है तो आपकी मुश्किलें बढ़ जाती है किसी भी ब्रांड की मेकिंग से पहले आवशक है या आइडिया खुद का हो ताकि रिसोर्स फंड जनरेशन कॉंपिटिशन आदि के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी में जाए इनोवेशन सोर्स समझ कर करें हम सब जानते हैं कि जब भी हम बिजनस शुरू करते हैं तो हमें यह लग रहा होता है कि कुछ ऐसा करें जो दूसरों से अलग हो जो इनोवीटिव हो जो आज तक किसी ने नहीं किया हो क्या ऐसा सोचना सही है न मिलेग नए प्रोडेक्र को जल्डी लाना स्टार्ट अप के लिए सही नहीं मार्केट रिसर्च के अनुसार किसी भी प्रोड़क्ट की सफर या विफल होने का अंदाज़ा कम से साल भर में लगता है इसलिए स्टार्टप की टेक्नोलजी में आप इनोवेशन करें लेकिन अपने प्राइमरी प्रड़क्ट या सर्विस में जल्दबलाब ना करें इसी काम से ज्यादा जल्दबाजी भी उसे पतन की और ले जाती है कस्टमर की बात सुनना सबसे ज़रूरी जादा तर लोग बिजनस में इसलिए विफल हो जाते हैं क्योंकि वो कस्टमर की बात को ध्यान से नहीं सुनते उन्टुपरार के लिए ज़रूरी है कि वो एक सब्ता में कम से कम 10 कस्टमर से डारेक्ट कॉम्निकेशन करें उनकी रिव्यू पर रियाक्ट करें क्योंकि डिजिटल वर्ड में कमेंट एवं रिव्यू की बहुत इंपॉर्टन्स है प्रियास करें कि कस्टमर की समस्या का सामधान हूँ यदि कस्टमर प्रड़क्ट या सर्विस से खुश है तो उसके रिव्यू या कमेंट का प्रयोग आप मार्केट में कर सकते हैं परफेक्शन के पीछे बेवजान ना दो रहें कॉमिनिकेशन कई बाद प्रफेक्शन को लेकर जादा चिंतित हो जाते हैं इससे वो किसी एक सेग्मेंट में अधिक बदलाव करते हैं या इन्वेस्टमेंट अधिक करते हैं इसका असल स्टार्ट अप के अन्य पर पड़ता है प्रोड़क्ट या सर्विस को बेहतर करना जरूरी है लेकिन जो बजट प्लान के दौरान फिक्स किया था उसी के अनुसार खर्चा करें वहीं एक्सपर्ट की राए भी समय समय पर लेते रहें इसके अलावा सामान सेक्टर के बागी स्टार्ट अप की स्टड़ी करना भी जरूरी है तो देखा आपने कौन-कौन से से लूप् होल्ज हैं जो आपके बिजन्स को डाउन कर सकते हैं हम आपको समय समय पर यह जानकारी देते रहेंगे और आपको कोई भी सवाल हो बुको अब करना लाए इस लिए आपको वीडिवश youair कमेंट बॉक्स पे लिखिय वीडियो पसंद आे हाँ, आपने बिजनस का खयाल रखीगा, आपना खयाल रखीगा.